Hey everyone, welcome back my channel. मैं हूं दीपिका, deepika beauty secret channel से। कैसे हो आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो फ्रेंड, जैसे कि आप सभी को पता है कि मेरे चैनल में अभी बेसिक टू एडवांस कोर्स अभी स्टार्ट हो चुकी है और आज का जो कोर्स का डे है वो है डे फाइव। और इससे पहले मैंने जो भी कराए हैं आप लोग अपनी डायरी में एंड रजिस्टर में प्लीज़ नोट कीजिए एंड मुझे व्हाट्सएप में शेयर कीजिए। व्हाट्सएप नंबर दिया गया है, स्क्रीन पे दिख रहा होगा, उसी नंबर पे आपको कोई भी मैसेज करके पूछना है, जो भी आपको पूछना हो कमेंट बॉक्स में भी पूछ सकते हैं। और जो भी कोर्स में आप लोग थ्योरी लिख रहे हो, डायरी में लिखने के बाद व्हाट्सएप में आपको सेंड करना है, ठीक है। तो ब्यूटी एंड एडवांस कोर्स में आज है डे फाइव। डे फाइव में हम लोग करने वाले हैं Face Peeling के बारे में। आज हम लोग जानेंगे Face Peeling की थ्योरी है ये, और जो कुछ भी मैंने नोट किया है ये सभी चीज़ें आप लोगों को अपनी डायरी में नोट करना है। Face Peeling के बारे में जानेंगे। मेरे चैनल पे अभी तक Face Peeling की कोई वीडियो नहीं आई है क्योंकि ऐसी कोई स्किन नहीं आई जिस पे मुझे Face Peeling करना पड़े। और ये बेसिक कोर्स में था, बट एडवांस में मैंने इसलिए इंक्लूड किया है क्योंकि इसे मैंने बेसिक में भी नहीं करवाया एंड पहले भी नहीं करवाया, तो मैंने सोचा कि बेसिक टू एडवांस कोर्स में मैं इसे इंक्लूड करती हूँ क्योंकि Face Peeling बहुत अच्छा आ, फेस के लिए एक ट्रीटमेंट है, फेस ट्रीटमेंट है। अगर आपके स्किन में आ, बहुत ज़्यादा दाने हैं वो रिमूव नहीं हो रहे हैं, जो जो आपके स्किन के ऊपरी त्वचा पर जो दाने होते हैं बहुत सारे जो हटते नहीं हैं कभी भी, कई लोगों के मैंने देखे हैं फेस पे दाने बचपन से ही होते हैं और वो हटते ही नहीं हैं। तो कई बार ऐसा भी होता है कि अगर आपके स्किन में दाने हो रहे हैं या फिर आपके स्किन में टैनिंग हो गई है या फिर आपके स्किन में ब्लैक हेड्स है, वाइट हेड्स है, आप अपने स्किन पे कुछ भी नहीं करा रहे तो वो बहुत ज़्यादा हार्ड हो जाते हैं आपके स्किन पे और उसे रिमूव करना फिर बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाती है। तो यही मैंने यहाँ पे क्वेश्चन में लिखा हुआ है कि Face Peeling, सबसे पहले तो आप लोग अपनी डायरी एंड रजिस्टर में आपको Face Peeling नोट करना है, ठीक है। ये करने के बाद आपको क्वेश्चन देना है Face Peeling क्या होती है, Face Peeling करवाने से क्या होता है। तो इसी के बारे में मैं बताऊंगी कि Face Peeling क्या होता है एंड Face Peeling हमें क्यों करवाना चाहिए, Face Peeling का क्या फ़ायदा है। तो सबसे पहली बात कि Face Peeling हमें क्यों करवाना चाहिए, क्या होता है, सबसे पहले मैं ये बता देती हूँ। Face Peeling एक हमारी फेस ट्रीटमेंट है। Face Peeling करके आप अपने फेस की ट्रीटमेंट कर सकते हो। अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ब्लैक है, टैनिंग हो गई है, दाने हैं, ब्लैक हेड्स है, वाइट हेड्स है, तो आप Face Peeling करवा के अपनी स्किन की ट्रीटमेंट करवा सकते हो। ओके, पीलिंग करवाने से क्या होता है, तो आपके जो भी स्किन में दाने हैं, ब्लैक हेड्स है, वाइट हेड्स है, बहुत जल्द रिजल्ट आएगा। अगर आप Face Peeling करवाते हो तो आपके स्किन से जो भी दाने हैं, ब्लैक हेड्स है, वाइट हेड्स है, ये सब रिमूव हो जाएंगे।
ये तो अभी थ्योरी है, इसके बाद आप लोगों को डेमो भी मिलेगा। जो भी थ्योरी है सबसे पहले मैं ये करवा रही हूँ, क्योंकि अगर आप लोगों को थ्योरी पता रहेगी तो आप डेमो भी प्रैक्टिकल भी बहुत ही इजीली कर सकते हो, ठीक है। अब Face Peeling आपको ये भी देना है। Face Peeling ये लिखने के बाद आपको इस तरह से एरो देना है। ये देने के बाद Face Peeling करने से हमारे स्किन में हुए black heads and white heads remove होते हैं। तो अगर आप Face Peeling करवाते हो, दाने हैं, ब्लैक हेड्स है, वाइट हेड्स है, तो, तो Face Peeling करवाने से वो रिमूव होते हैं। अगर किसी भी स्किन में बहुत ज़्यादा, मतलब किसी की स्किन बहुत ज़्यादा ब्लैक है, टैनिंग हो गई है, बहुत टाइम से उन्होंने फेशियल वगैरह नहीं करवाए हैं, तो Face Peeling एक बहुत अच्छा ट्रीटमेंट है। अगर Face Peeling वो करवाएंगे तो उनके स्किन पे फेयरनेस आ सकती है, थोड़ा सा उनके स्किन पे रिजल्ट आ सकता है, क्योंकि फेशियल अगर हम करते हैं तो इतना अच्छा रिजल्ट नहीं मिलेगा जितना अच्छा रिजल्ट Face Peeling दे सकता है, क्योंकि वो मशीन से होती है और उसके रिजल्ट्स बहुत अच्छा आता है, ठीक है। आप जानते हैं कि Face Peeling की सीटिंग क्या होती है। अगर आप अपने फेस पे Face Peeling कर रहे हो या फिर अपने क्लाइंट के ऊपर Face Peeling कर रहे हो तो इसकी सीटिंग क्या होनी चाहिए। अगर मैंने पहले ही बोला कि अगर आपके स्किन में दाने हैं, ब्लैक हेड्स है, वाइट हेड्स है, टैनिंग है, तो इसकी सीटिंग आपको सिर्फ एक नहीं कम से कम तीन बार देनी चाहिए। मतलब पंद्रह दिन में, एक महीने के अंदर आपको तीन बार देना है। अब आपको डेट डिवाइड कर लेना है कि कैसे आपको देना है, ठीक है। ये डेमो में मैं बताऊंगी, डेमो में प्रोडक्ट भी आप लोगों को दिखाऊंगी कि कौन सा प्रोडक्ट से आप कर सकते हो, प्रोडक्ट नॉलेज भी दूंगी एंड आप लोगों को डेमो भी दूंगी, किसी के ऊपर करके भी दिखाऊंगी। तो ये थ्योरी है, आपको इसे नोट करना है, ठीक है। तो जब भी Face Peeling आप करोगे किसी के ऊपर भी या खुद के ऊपर भी करते हो, सेल्फ करते हो या फिर क्लाइंट के करते हो, आपको थ्री सिटिंग देनी है, तभी जाके आपके स्किन पर रिजल्ट आएगा और बहुत अच्छा रिजल्ट आएगा। Face Peeling वैसे भी आपको वन मंथ में, टू मंथ में आपको एक बार ज़रूर करवाना चाहिए, बीच में आपको करवा लेना है। Face Peeling से कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। जैसे कि मैंने बोला फेशियल मंथ में दो बार नहीं करवाना, बट, बट आप Face Peeling करवा सकते हो। पंद्रह दिन में क्लीन अप करवा लो या फिर Face Peeling करवा लो, उसके बाद आप मंथली फेशियल ले सकते हो, कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होंगे। आपके स्किन के जो भी ब्लैक हेड्स है, वाइट हेड्स है, आपके स्किन में टैनिंग है, वो सब रिमूव हो जाएंगे। और आपको ये ध्यान रखना है कि आपको Face Peeling का जो ब्रांड है वो आपको अच्छा लेना है। अगर आप अच्छे ब्रांड का कोई भी प्रोडक्ट इस्तेमाल करोगे तो 50% आपके प्रोडक्ट काम करेगा, 50% आपकी मशीन काम करेगी, ठीक है। तो I hope आप लोग Face Peeling समझ गए होंगे कि Face Peeling क्या होती है। और ये जो भी मैंने नोट किया है ये सभी आपके डायरी में नोट होना चाहिए। जिन लोगों ने कोर्स को ज्वाइन किया है वो सभी ये सारे नोट करने के बाद मुझे व्हाट्सएप में सेंड कर दीजिएगा, जो स्क्रीन पे दिए गए नंबर है। स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे मुझे सारा आप लोगों का थ्योरी सेंड होना चाहिए, ओके। तो I hope आप लोग समझ गए होंगे Face Peeling क्या होती है, कितनी सिटिंग देनी चाहिए और क्या फ़ायदा है, ओके। तो आज की वीडियो यही थी, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।